जय माता दी मित्रों, अगर कोई आपसे दूर चला गया है या किसी के मन से आप उतर गए हैं, आपका प्रेम किसी के दिल से खत्म हो गया है, तो आप उससे अपने पास बुला सकते हैं। बिना उसकी तस्वीर के आप उसे अपना बना सकते हैं। आपको इससे आसान और प्रचंड totka कहीं नहीं मिलेगा। इसका इस्तेमाल करने के लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं चाहिए। दोस्तों, आप इस टोटके से अपने प्रेमी या प्रेमिका से शादी के लिए उसके घर वालों तक को बुला सकते हैं। सच्चे मन से, पूरी श्रद्धा से इस टोटके को करेंगे तो आपको इसका परिणाम बहुत जल्द मिल जाएगा। दोस्तों, जो विधि मैं आपको बताने जा रही हूँ, इसमें आपको बाजार से कोई भी सामान नहीं लाना पड़ेगा। ध्यान रहे, ये विधि शनिवार के दिन रात को 11 बजे से 12 बजे के बीच में ही करनी है। तो दोस्तों ध्यान रहे, आपको केवल उस व्यक्ति को ही मन ही मन याद रखना है जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं और अपनी बात मनवाना चाहते हैं। अब आपको बताऊंगी वो चीज जो बताने आई हूँ। आज का वो उपाय, जब कोई व्यक्ति आपसे दूर हो जाए, जब कोई आपसे बात तक करने को तैयार ना हो और आपका दिल उसी के साथ अटका हो, कोई अचानक से आपसे रिश्ता तोड़कर चला गया हो और आप समझ ही नहीं पा रहे हो कि ये क्या हुआ, आप किस रिश्ते के अंदर जुड़ा रहना चाहते हो लेकिन सामने वाला उसे तोड़ देना चाहता हो, तो ऐसी कश्मकश में ये कार्य आज आपको करना है। आपको संध्या के वक्त एक सफेद पेपर पर काले पेन से उस व्यक्ति का नाम लिख लेना है। इस पेपर के ऊपर आपको थोड़े से केसर के पत्ते रख लेना है और साथ में दो चार दाने चीनी के रख लेना है। इसे आपको अच्छे से फोल्ड कर लेना है। अब आपको गाय का एक उपला लेना है जिसे कंडा कहा जाता है। अगर कंडा ना मिल पाए तो आप ये प्रयोग कोयले के साथ भी कर सकते हैं। इसके ऊपर आपको थोड़ा सा गूगल और लोबान डाल देना है और चीनी डालकर आपको उसे जला देना है और उस व्यक्ति का स्मरण करते हुए कि वो अब आपके पास आ रहा है, वो आपके संपर्क में आ रहा है, ऐसा सोचते हुए आपको इस पेपर को जला देना है। आपको ये कार्य एक ही बार करना है। ये पूरी तरह से जल जाएगा। इसकी जो राख होगी इसे आपको एक शीशी के अंदर पानी में डालकर किसी भी पेड़ के नीचे जाकर रख कर आना है। ध्यान रहे दोस्तों, शीशी कांच की ही होनी चाहिए। उसके कुछ समय बाद उस व्यक्ति पर आपके सम्मोहन का जादू चल जाएगा। अब आपका प्यार आपसे दूर नहीं होगा और आपका परिवार भी आपके प्यार को पसंद करने लगेगा और शादी के लिए खुद ब खुद मान जाएगा। परिवार में कोई तनाव हो तो भी वो पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा और घर में शांति होगी। जय माता दी दोस्तों।